नमस्कार दोस्तों, आज का दिन है चौदह जनवरी आज की डेट है। मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर आ चुका है अपने पास MP Police Constable का। सबसे पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन की बटन भी जरूर दबा दें ताकि जो नए वीडियो हमारे पास आएंगे उन सबको आपके साथ शेयर करें और आपको उसकी नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए अब शुरू करते हैं अपने एंड से आज का वीडियो। सर ओके सर, सबसे पहले देख लेते हैं मध्य प्रदेश विधि संस्थान कहाँ पर स्थित है। मध्य प्रदेश विधि संस्थान स्थापित है भोपाल में। भोपाल से आप जो है ये सीहोर के लिए रास्ते के लिए जब निकल जाएंगे ना, तो रास्ते पे ये आपको मध्य प्रदेश विधि संस्थान मिल जाएगा, इंडियन लॉ वो लॉ एकेडमी। नेक्स्ट आते हैं अपन, गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई थी? ये निभाई थी बेन किंग्सले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहले आप देखते हैं यहाँ पर दंत चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर है। ये दंत चिकित्सा महाविद्यालय आपको मिल जाएगा इंदौर पे। इंदौर पे यहाँ पर एम वाई हॉस्पिटल है, एम वाई हॉस्पिटल के पास पे ही दंत चिकित्सा महाविद्यालय है, ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? शिक्षक दिवस आपको मनाया जाता है यहाँ पर, just minute, I am sorry, शिक्षक दिवस आपको आ, मनाया जाता है पाँच सितंबर के लिए। नेक्स्ट आते हैं अपन, जिप्सम कहाँ पाया जाता है? जिप्सम पाया जाता है रीवा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट, रीवा में जिप्सम के अलावा और भी मटेरियल्स पाए जाते हैं। जिप्सम ये बहुत ही ये उसके लिए सीमेंट वगैरह चूना के लिए बनाने के लिए यूज़ होता है, वो जिप्सम है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? वो है कमल का फूल। ठीक, अगर ना राष्ट्रीय चिन्ह पूछेंगे अशोक चिन्ह माना जाएगा। अगर पूछता है कि राष्ट्रगान राष्ट्रगीत क्या है, इस टाइप से राष्ट्रीय जानवर कौन सा है, राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, राष्ट्रीय फल कौन सा है, तो वो सब चीज़ें भी आप एक बार देख करके रखिएगा ताकि अगले पेपर में जो भी आपके क्वेश्चंस हैं आप उनको देख सकें और आराम से उसको हैंडल कर सकें। नेक्स्ट आते हैं, प्रदेश का हिल स्टेशन कहाँ है और कौन सा है? तो ये है पचमढ़ी। पचमढ़ी कहाँ पर पड़ता है? ये है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। याद रखिए इस चीज़ को क्वेश्चन ये बहुत बार रिपीट हो रहा है, लगभग हर रोज़ ही ये रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ते हैं, जो सहरिया जनजाति रहती है, सहरिया जनजाति किस क्षेत्र में पाई जाती है? ये चंबल के क्षेत्रों में पाई जाती है। ये आपका मेन अगर ज़मीन की बात करेंगे तो ये मालवा वाला जो क्षेत्र है, मालवा क्षेत्र से जो नदी बहती है चंबल नदी, और वह आगे जा कर के अपना ये मुरैना वगैरह में जा कर के मिल जाती है। तो यहाँ पर इस एरिया पे सहरिया जनजाति आपको मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ते हैं, चंद चंदेरी की साड़ियाँ कहाँ मिलती हैं? देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो बच्चे ने बताया था कि टीकमगढ़ आंसर था, लेकिन इसके अलावा जैसे कि हम जो यहाँ पर आंसर हमारे पास है अशोकनगर, अशोकनगर इसका सही आंसर है। चंदेरी की साड़ियाँ अशोकनगर पे मिला करती हैं। नेक्स्ट वीडियो पे अपन आगे बढ़ते हैं।
गोविंद वल्लभ पंत सागर ये कहाँ पर है? ये सीधी डिस्ट्रिक्ट में। एक्चुअली ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के जो है बीचों बीच में बना हुआ है। एमपी में कौन सा डिस्ट्रिक्ट पड़ जाता है? एमपी में ये सीधी डिस्ट्रिक्ट पड़ जाता है। अब ये नदी है, नदी का कोई एक एरिया तो रह नहीं सकता है, ये कहीं भी जा सकती है। तो ये नदी का आधा हिस्सा मध्य प्रदेश वाले इसका गोविंद वल्लभ पंत सागर जो डैम यहाँ पर बना हुआ है, उस डैम का जो यूज़ हो रहा है आधा एमपी करता है आधा यूपी करता है। नेक्स्ट पे अपन आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? ये है चंद्रमा। मंगल का पूछेंगे तो मंगल में दो ठो उपग्रह हैं और सबसे ज़्यादा उपग्रह अभी किसके पास हैं? तो कुछ समय पहले तक आंसर था ये जुपिटर, लेटेस्ट में आंसर आया है सैटर्न। सैटर्न का हिंदी में शायद शनि ग्रह कहते हैं, तो उसके पास है सड़सठ, सड़सठ उपग्रह हैं, आप ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ते हैं। धनराज पिल्लई किस खेल से संबंधित रखते थे? ये बहुत ही महान खिलाड़ी थे और ये संबंध रखते हैं हॉकी से। नेक्स्ट है, कौन सी सभ्यता, आ, कौन सी सिंधु सभ्यता अब पाकिस्तान में स्थित है? बहुत इजी क्वेश्चन था। हड़प्पा हो गया, ये हड़प्पा जो है और मोहनजोदाड़ो वाला इस एरिया है, ये सब जो है पाकिस्तान एरिया पे आता है। ठीक, सबसे पहले हड़प्पा की खोज जो स्वामी दयानंद, वो सॉरी दयानंद साहनी ने की थी 1921 में, और उसके बाद फिर मोहनजोदाड़ो की खोज 1922 में हो गई थी। तो इस तरीके से आप जो है बेसिक हिस्ट्री भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चीनी बर्तन के उद्योग, मतलब चीनी मिट्टी के जो बर्तन हैं ये कहाँ बनाए जाते हैं? ये ग्वालियर ज़िले में बनाए जाते हैं। नेक्स्ट, भाखड़ा नंगल डैम कौन सी नदी पे बना है? ये बना है सतलज नदी। सतलज नदी पांच नदियों में से एक है जो पंजाब से, पंजाब और वो सॉरी पाकिस्तान की ओर जाती है। और इसके अलावा यहाँ सतलज नदी की खासियत भी ये भी है कि ये काफ़ी विवाद, ये इंडिया के साइड पे है। सॉरी मुझे इसका भी याद नहीं आ रहा है, मैं क्यों गलत आपको बताऊं। तो ये पंजाब, पंजाब जो नाम पड़ा है, पांच नदियों का संगम, जहाँ पर पांच नदियाँ होकर के गुजरती हैं उसको पंजाब कहते हैं, तो इस तरह से नाम उसका पड़ गया था। सतलज का मेरे को इन्फॉर्मेशन और ज़्यादा याद नहीं आ रहा, बट आप भाखड़ा नंगल डैम वगैरह सब देख लीजिएगा, सबसे बड़ा डैम है। और मध्य प्रदेश में मृदा अपरदन की समस्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? ये मुरैना पे है। ये वो चंबल नदी के कारण जो है मुरैना डिस्ट्रिक्ट में मृदा अपरदन हो गई। ये बहुत गहरे गहरे गड्ढे हो गए हैं जहाँ पर आ, वो रेंगती हुई मृत्यु वहाँ पर उसको कहा जाता है। और वहाँ इससे ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। और चंबल के जो डकैत वगैरह हैं वो सब इतने बड़े बड़े अपरदन के कारण गड्ढे बन गए हैं कि वहाँ बड़े बड़े इंसान और इंसान क्या, इंसान कौन छुपेगा, डकैत लोगों को छुपने की जगह बन गई है वहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजाज टेम्पो, जो बजाज का वो और टेम्पो ऑटो जो भी कह लीजिए, वो जो चला करते हैं वो कहाँ पर बनते हैं? मध्य प्रदेश में उसका कारखाना कहाँ पर है? ये है पीथमपुर डिस्ट्रिक्ट में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ते हैं। जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? ये गिराया गया था 1945 में, छः तारीख, छः दिसंबर को हिरोशिमा में, फिर उसके बाद 9 दिसंबर को नागासाकी में। पहला वाले बम का नाम था लिटिल बॉय और दूसरे वाले बम का नाम था फैटी मैन। दोनों के नाम भी याद रख लीजिएगा, कुछ में भी और भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चचाई जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है अपना ये रीवा डिस्ट्रिक्ट में। इसकी लेंथ कितनी है अगर पूछा जाएगा 130 मीटर। चचाई जलप्रपात की लेंथ मध्य प्रदेश की सबसे ऊंचा जलप्रपात है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में तेल शोध कारखाना कहाँ पर है? ये बना है बीना नाम की जगह पे। बीना कहाँ पर है? सतना डिस्ट्रिक्ट में, सॉरी सागर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ मतलब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्य कौन है? ये पांच देश हैं, जिस पांच देश में कौन कौन से आते हैं? अमेरिका, फिर इसके बाद आ जाता है फ्रांस, फिर इसके बाद आ जाता है इंग्लैंड, देन आता है रशिया और इसके बाद आ जाता है चाइना। चाइना के अब इसके अलावा जो है अभी और जो है भारत जो है लगातार जो है यूएनओ में अपनी प्रतिबद्धता जाहिर कर रहा है कि भारत भी जो है यूएनओ को एक संगठित हो, संगठन होना चाहिए। और सिर्फ भारत ही नहीं, वो भारत जो है पूरे सभी देशों का हो रहा है, इम्प्रोवाइजेशन की बात कर रहा है। इसी के रिगार्डिंग जो है एक जी फोर नाम के सदस्य देश के जो है वो कंट्री बना रखा है, इंडिया, जापान और इसमें तीसरा देश है जर्मनी। चौथा देश आप बता सकते हैं कहाँ पर कौन सा देश बना है, आप उसमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वैसे जहाँ तक मेरे को याद आ रहा है वो साउथ अफ्रीका देश है। तो ये चार देश इसमें बने हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो पे इतना ही और अगले वीडियो पे हम शाम को जल्दी ही मिलते हैं आपसे। तब तक के लिए नमस्कार और आप सब लोग।